नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल online and offline Gyan में। दोस्तों, जो मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा हूँ, यह इन्फॉर्मेशन आप द्वारा ही मांगी जाती है। ऐसा नहीं है कि मेरे को इस डेटा की ज़रूरत है, यह डेटा आप लोग ही डिपार्टमेंट से मांगते हो ताकि आप लोगों को पता चल सके कि अभी जो है आंकड़ों की स्थिति क्या है। इस वीडियो में मल्टीपल Division का आप लोगों का जो है डेटा मैंने आप लोगों के सामने रखा है, जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि 2018 से 2024 तक की अप्रेंटिस की संख्या कितनी है। अब कई बच्चों का ये मानना है कि संख्या अस्सी हज़ार है, नब्बे हज़ार है, तो भाई एग्जैक्ट डेटा आप लोगों को कोई प्रोवाइड नहीं कर सकता। रेलवे को मल्टीपल टाइम्स हमने आरटीआई लगाया, उनसे बोला कि हमें सारे जोन्स का डेटा एक साथ दे दो, लेकिन वो लोग डेटा नहीं देते हैं और यहाँ पर सीधा मना कर देते कि हम इस इन्फॉर्मेशन को देने के लिए लायबल नहीं हैं। अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा एक बहुत बड़ा आरटीआई आप लोगों के सामने आया, लेकिन उसमें भी डिपार्टमेंट ने फुल डेटा आप लोगों के सामने नहीं रखा। हालांकि वो एकदम ऑथेंटिक है, उसमें सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के सामने नहीं है। मैं उस पर भी आप लोगों के लिए जो है बाद में चर्चा करूंगा, लेकिन आज जो मेरे सामने डेटा है ये आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ ताकि CCAAs वाले बच्चों को पता चल सके कि भाई एक्चुअल में किस Division में क्या आंकड़ा अभी चल रहा है। अगर आप भी कोई इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां पे शेयर कर दीजिए, या फिर मेरी mail ID online O N L I N E online and offline Gyan at the rate Gmail dot com मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है। तो सबसे पहले डेटा पे हम लोग चलते हैं। हालांकि इसको मैंने गौरव जंक्शन में पार्ट वाइज आपको दे दिया है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐड करके मैं आपको यहाँ पे भी प्रोवाइड कर देता हूँ। सबसे पहले जो है ये साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का डेटा है, आप लोग देख सकते हैं ये रायपुर Division का है, ठीक है। रायपुर जो आप लोगों का है वहाँ का डेटा है 2018 से 24 तक का नौ सौ चौरानवे अप्रेंटिस जो है इस पर्टिकुलर Division में बच्चों ने पास किए हैं। तो इससे आप लोग थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई मल्टीपल Division है और उसमें कितना आंकड़ा हो सकता है। अब कितनी बार आरटीआई लगाएं डिपार्टमेंट से इन्फॉर्मेशन लेने में, सारे एक एक करके बहुत बार चीज़ें हो जाती है तब जाके डेटा सामने आता है। और कई बार तो ये हमें पूरे जोन का डेटा देते ही नहीं है, अगर किसी एक पर्टिकुलर जोन से मांगे, बस ये हमें एक पर्टिकुलर Division का डेटा पकड़ा के हाथ में रख देते हैं। तो यहाँ पर जो सेकंड डेटा है हमारे सामने, ये एक तो कृष्णा भाई ने लगाए हैं, उसको thank you बोलना आप सभी अपनी साइड से। और ये जो है हमारे पास ये एंटायर डेटा है, ये आप देख सकते हैं, ये मल्टीपल Division का आप लोगों के सामने डेटा है। आ, मैंने आपको दिखाई दिया किस जगह का, एस, एस सी आर का, ठीक है, साउथ सेंट्रल रेलवे का डेटा है। तो यहाँ पर जो है आप लोग देख सकते हैं इस Division का आपके सामने है, इस Division का आपके सामने, तो Division वाइज आप लोग डेटा देख सकते हैं।
2023 तक का डेटा दे रखा है, 24 का जनरेट नहीं हुआ, इसी वजह से इन्होंने प्रोवाइड नहीं किया। हालांकि आरटीआई की बात करूं तो आप लोग देख सकते हैं पिछले महीने की 9 तारीख का ही ये आरटीआई है। उसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो हमारे सामने नेक्स्ट है ईस्टर्न रेलवे का। अब ईस्टर्न रेलवे में थोड़ा आप लोगों को ऐसा लगेगा इतने कम अप्रेंटिस कैसे थे इसमें, तो भाई आप लोगों का मालदा Division का ये है, ठीक है। मालदा Division से जो अप्लाई करेंगे आप लोग देख लीजिए भाई 18 से 24 तक की इतनी संख्या चल रही है। उसके बाद ईस्टर्न रेलवे का मालदा Division का दोबारा एक डाला गया तो दोबारा भी यही इन्फॉर्मेशन सामने आई 18 से 24 तक की। उसके बाद ईस्टर्न रेलवे का हावड़ा Division का ये डेटा है जिसमें आप लोगों के सामने संख्या आप लोग देख सकते हैं टोटल कितनी है। तो ये 18 से 21 की है दो सौ छियानवे और तिरालीस जो है आप लोगों की 2023-24 के। दोबारा से बोल दीजिए पर्टिकुलर Division का डेटा है। उसके बाद आप लोगों का एक और ईस्टर्न रेलवे का डेटा है। ईस्टर्न रेलवे का आप लोगों का जो है ये किस Division का है आप लोग देख सकते हैं आप लोगों के सामने आ, सालदा, ठीक है, ये इस Division का डेटा है आप लोगों के सामने, इसे देख सकते हैं। टोटल 600 आ, कितना एज पर दी रिकॉर्ड 600 एक्ट अप्रेंटिसेस, 600 एक्ट अप्रेंटिसेस यहाँ से जो है पास हुए हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने जो इन्फॉर्मेशन है सेंट्रल रेलवे से मांगी हुई इन्फॉर्मेशन है, लेकिन इन बेवकूफ़ों ने सेंट्रल रेलवे वालों ने इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, डेटा आप लोगों के सामने नहीं दिया है। उसके बाद जो है ये पूर्व मध्य रेलवे है और पूर्व मध्य रेलवे दानापुर Division का डेटा है, तो इसका डेटा मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भी आप देख सकते हैं। नोटा ओल्ड आरटीआई आप लोगों के लिए लेटेस्ट ही आरटीआई दिख रहा है। तो ये जो है हमारे लिए टोटल आठ सौ सत्तावन इस Division से, दानापुर Division से बच्चों ने अपनी अप्रेंटिस को पास किया है। उसके बाद अगर मैं बात करूं, एक और है मेरे पास डिवी, ये जो है आप लोगों का पुणे, पुणे साइड का है, आप लोग देख सकते हैं सेंट्रल रेलवे का एक Division का मिल गया, एंटायर तो नहीं मिला सेंट्रल रेलवे का। तो यहाँ पर अट्ठावन बच्चों ने पास किया पुणे से। तो इस तरीके से डेटा निकाला गया है वो आप लोगों को मैंने प्रोवाइड कर दिया है। आप लोग जो है अगर हमें ऐसी ही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना चाहते हैं और चाहते हैं कि इसे जो है आप लोगों के भाइयों के साथ जाना चाहिए, तो मेरी Mail Id मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उस पर शेयर कर देना। टेलीग्राम का लिंक मैं आपको दे रहा हूँ, उस पर शेयर कर देना। और कुछ बच्चे एक और क्वेश्चन कर रहे हैं कि सर जी इस बार ग्रुप डी में हम लोग CCAAs वाले बच्चे क्या टारगेट रखें कि हमारी कट ऑफ जो है मीट हो जाए हमारे ए I T T marks को मिलाकर जो हमें मिले हैं। तो भाई उस पर एक सेपरेट वीडियो मैं लेकर आऊँगा। एक और कन्फ्यूज़न आप लोगों को जो दूर करनी है वो ये है, कई बच्चे पूछ रहे हैं कि सर जी हमारी अप्रेंटिस कब तक कंप्लीट होना चाहिए इस बार ग्रुप डी में फॉर्म फिल करने के लिए सी सी एस बेस कर, सी सी एस बेस पर। तो इसके लिए मैं सेपरेट आपके लिए दोनों को एक साथ इंक्लूड करके चीज़ें लेकर आ जाऊंगा, या फिर मैं दो तीन दिन में लाइव आऊँगा, सैटरडे संडे हो सकता है गौरव जंक्शन पे, तो मैं आपको इसके बारे में प्रॉपर तरीके से अपडेट कर दूँ। आशा करता हूँ दी गई जानकारी से आप लोग संतुष्ट होंगे। अभी लगभग मेरे पास, अ, सात Division के और आरटीआई हैं, आ, मेरे पास अभी आया नहीं है उनका रिस्पॉन्स। जैसे जैसे मेरे पास रिस्पॉन्स आएगा तो मैं गौरव जंक्शन की एक तो सबसे पहले जिन्होंने ज्वाइन बटन की कम्युनिटी ले रखी है उस पर शेयर कर दूंगा, सबसे पहले मेरा काम होगा क्योंकि वो बच्चे प्रीमियम है। और फिर जो है मैं कम्युनिटी में शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, फिर आपको चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आशा करता हूँ कि आप लोग जो है इस इन्फॉर्मेशन से संतुष्ट होंगे। धन्यवाद, कीप इन टच, जुड़े रहिए।